कैसे हैं आप सभी दोस्तों? मैं हूं हेमंत, आपका ट्यूटर एट TheLearners। आप सबके द्वारा मेरे से एक क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है कि सर patna high court vacancy का क्या होगा, जो केस दायर हुआ है क्या VACANCY कैंसिल हो जाएगी, क्या उस पर स्टे लग जाएगा। सो, आप सभी से मैं सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि जैसे कि आपको पता है आज हियरिंग है उस केस की, ट्रिपल सेवन वाले केस की, जिसको फाइल करा है बेगूसराय के विकास कुमार ने। उनकी सिंपल डिमांड है कि उन्हें दो परसेंट रिजर्वेशन चाहिए, ठीक है। तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर वो केस कैंसिल हो जाए, ठीक है, आज की VACANCY में उसे खारिज कर दें कि इसको एडमिट ही नहीं करेंगे, इसकी अपील को एडमिट ही नहीं करेंगे, तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि नेक्स्ट टेन डेज़ में अगर patna high court आपका मेंस ले लेता है तो क्या आप उसको क्वालिफाई करने के लिए एलिजिबल हैं? क्या आपके राइटिंग स्किल उस लेवल के हैं कि आप उस VACANCY को क्वालिफाई कर पाएँ? अगर नहीं है तो जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं सारे फालतू क्वेश्चन हैं। आपका इस केस से कोई लेना देना नहीं है, ना आपको इसमें कुछ इनपुट देना है, ना इसका आउटपुट कुछ देना है आपको। कोर्ट इसको मैटर डील करेगा, कोर्ट इसको देखेगा, VACANCY कैंसिल नहीं होगी। जो मेरे एक्सपीरियंस है पास्ट, मैंने भी दो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जॉब करी है, आठ साल का मेरे पे एक्सपीरियंस है और मुझे पता है कि जब जब कोई VACANCY आती है तो इस टाइप के केस होते ही होते हैं। एक ना एक ऐसा कैंडिडेट होता ही है जिसको प्रॉब्लम होती है, वो केस डाल देता है। पहले स्टे लग जाता था, लेकिन अब जब ये केस फ्रिक्वेंटली होते हैं तो कोर्ट भी उस पर स्टे नहीं लगाता और VACANCY कैंसिल करने की बात तो एकदम इम्पॉसिबल है। सो, आप सभी को क्या ध्यान देना चाहिए कि आपको अपने आप से क्वेश्चन पूछना चाहिए कि अगर कोर्ट ने इसको केस को एंड कर दिया और अगर नेक्स्ट टेन डेज में इसके एग्ज़ाम हुए तो क्या आप उसको क्वालिफाई करेंगे या नहीं। अगर उसका क्वेश्चन नहीं है तो आपको इन सब साइटों को बंद कर देना चाहिए, केस में क्या अपडेट चल रही है, क्या हो रहा है, इन सब चीज़ों को बंद कर देना चाहिए और आपको अपनी बुक खोल के पढ़ना चाहिए। आपको अपने राइटिंग के स्किल को मजबूत करना चाहिए ताकि जब ये मेंस का PAPER हो तो आप उसको क्वालिफाई कर दें और इस एग्ज़ाम को एंड कर दें। इसके बाद आपको कोई VACANCY ना देखनी पड़े इस लेवल की, ठीक है। तो आप सभी को क्या करना है कि इस जो भी अपडेट चल रही है केस में उससे दूर रहना है, नहीं ध्यान देना इन सब चीज़ों में, क्योंकि जो टॉपर्स होते हैं वो ध्यान नहीं देते फालतू की बातों में। लेकिन आप इस पे ध्यान देंगे तो पढ़ाई पे कौन ध्यान देगा? अगर मैं पढ़ूंगा तो आपका एग्ज़ाम कैसे क्लियर होगा? आपको पढ़ाई पे ध्यान देना है, आपको सिर्फ डेली लिखना है, डेली राइटिंग करनी है, डेली रीडिंग करनी है, कॉपी एवेल्युएट करवानी है, ताकि आप इस VACANCY को क्लियर कर दें किसी भी हालत में, ठीक है। सो, आप सभी को ये एडवाइस है। और यस, जो LEARNERS के स्टूडेंट हैं उनको चेतावनी है कि अगर फालतू के क्वेश्चंस करे तो आगे से आपको मैं बैन कर दूंगा और फिर इवेल्युएशन नहीं करूंगा आपकी कॉपी को, ठीक है। सो आपको क्या करना है, डेली मेरे को कॉपी भेजनी है चेक करने के लिए, ठीक है। आप सभी की जैसी ये केस का जो अपडेट चल रहा है, आपकी कॉपी आनी बंद हो गई हैं। एक दो ही स्टूडेंट जो हैं वो कॉपी भेजते हैं इवेल्युएशन के लिए, बाकी लोगों ने लिखना ही बंद कर दिया है। VACANCY कैंसिल नहीं हुई है, अभी भी VACANCY एग्जिस्टेंस में है। अगस्त में मोस्ट प्रोबेबली, अगस्त में, जुलाई के एंड में नहीं आया तो मोस्ट प्रोबेबली अगस्त में इसके, इसका PAPER होगा ही होगा, ठीक है। सो आपको अपने आप को एकदम मजबूत करना है कि ये VACANCY आपकी आखिरी VACANCY हो, इसके बाद आपको कोई VACANCY देखने की ज़रूरत ना पड़े। सो मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है, बेस्ट ऑफ लक।